जय हिंद दोस्तों। दोस्तों हम अपने टॉप 50 स्टडी ऐप और टॉप 50 स्टडी चैनल के माध्यम से निरंतर आपके लिए संस्कृत के बहुत अच्छे अच्छे वीडियो ला रहे हैं। टेस्ट सीरीज भी हम अपने ऐप पर लाए हैं, बहुत सारे लोग टेस्ट भी दे रहे हैं। पूरे सिलेबस के अनुसार आपके टेस्ट हैं। 2500 प्लस प्रश्नों की यह टेस्ट सीरीज जो हम आपके लिए लेकर के आए हैं। बहुत अच्छे कई बच्चे डेली टेस्ट लगाते हैं, अच्छे अंक लाते हैं। आप भी उस टेस्ट को लगाइए, ऐप को डाउनलोड ना किया हो तो कर लीजिए और टेस्ट को दे करके अपनी तैयारी को मजबूत बनाइए। चलिए आज के हम प्रैक्टिस सेट पर चर्चा शुरू करते हैं। एक एक प्रश्न बहुत उपयोगी है, कमेंट बॉक्स खोल लें, उत्तर बताने के लिए तैयार हो जाएं। देखें, पहला प्रश्न है, उत्तर रामचरित के तृतीय अंक का प्रारंभ किससे होता है? उत्तर रामचरित का जो तीसरा अंक है उसका प्रारंभ होता किससे है? तो आपको बता दें कि उत्तर रामचरित के तृतीय अंक का प्रारंभ होता है विस्कंभक से। किससे? विस्कंभक। अब बताइएगा, निम्नलिखित शब्दों में से सही क्या है? वर्तनी संबंधित शब्द है, व्याकरण से है। तो आपको बता दें कि यहाँ लिखना चाह रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय शब्दों का यदि आपको मतलब पढ़ना सही है तो उच्चारण भी सही होना चाहिए। तो आपको बता दें अंतर्राष्ट्रीय में इस प्रकार से आएगा, क्योंकि जो रेप होती है ना, जिस शब्द पे लगी हो उसके पहले यूज होती है, उस शब्द के पहले। तो यहाँ पर रा पे लगी है, रा के आ पर, तो इसके पहले ता के बाद होगी ये रेप यूज, ठीक है ना, रा के पहले, तो अंतरराष्ट्रीय इस प्रकार से हो जाएगा। दोस्तों आपको बता दें हम टेस्ट सीरीज के बारे में, ये टेस्ट सीरीज आपको 2500 से अधिक प्रश्नों की है। संस्कृत साहित्य, व्याकरण और काव्यशास्त्र जो भी आपके सिलेबस में है सब कुछ इस टेस्ट सीरीज में आपको मिलने वाला है, कुछ भी छूटने वाला नहीं है। टॉप 50 स्टडी ऐप को आपको डाउनलोड करना है, प्ले स्टोर से टॉप 50 स्टडी सर्च करेंगे, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है। केवल एक सौ उनतीस रुपये आपको पे करना है। कोई दिक्कत आती है, कोई जानकारी चाहिए तो आप हमारे इस नंबर पर संपर्क भी कर सकते हैं, nine six nine one eight double nine one seven two. WhatsApp पे मैसेज दे दें, समय हुआ तो कॉल करेंगे, तो कॉल भी अटेंड करने का समय होगा तो करेंगे। आप व्हाट्सएप पे मैसेज दे दें या और कोई दिक्कत आती है तो कॉल भी कर सकते हैं। एक सौ उनतीस रुपये में केवल पच्चीस सौ से अधिक प्रश्नों की आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी। आपकी संस्कृत की कंप्लीट तैयारी इस टेस्ट को देख करके आपके अभ्यास हो जाएंगे और आप निश्चित सफलता प्राप्त करेंगे। चलिए अगला देखते हैं दोस्तों, बहुत उपयोगी टेस्ट सीरीज है। बहुतों आपके बहुत साथी टेस्ट दे रहे हैं और बहुत अच्छे से टेस्ट दे रहे हैं। तो आपको कोई दिक्कत आ रही हो तो मैंने नंबर भी दे दिया, कई लोग बोल रहे थे सर आपका नंबर नहीं मिला। बाकी कई स्टूडेंट डायरेक्ट बात करते हैं मेरे से चैट ऑप्शन में जा कर के, ठीक है। आप ऐप डाउनलोड करें, चैट सेशन में जाएं और हमसे तुरंत आप डायरेक्ट कुछ भी बात कर सकते हैं। ग्रीष्म ऋतु में संधि होने पर क्या शब्द बनता है? ग्रीष्म ऋतु ये विच्छेद दिया है, जब इसमें संधि हो जाएगी तो शब्द कौन सा बन जाएगा वो आपको बताना है।
तो री का क्या हो जाता है? रा, अपन ने पढ़ा था। री का क्या हो जाता है? रा। तो ग्रीस मर्तु ये बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ग्रीस मर्तु। संस्कृत की हमने कोर्स में तो बहुत अच्छे से ट्रिक बताई है, जिन लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने कोर्स भी लिया है, तो मैं चाहूँगा उन लोगों से विशेषकर कि आप ये और बता दें अब उस ट्रिक के अंदाज लगा करके कि इसमें संधि कौन सी होगी। विच्छेद तो है, री का रा हुआ है ये भी बता दिया, स्वर संधि में से संधि है, अब कौन सी है वो बाकी आप बता दीजिएगा। भागीरथी उत्तर रामचरित्र में किसकी पूजा करने के बहाने सीता को लाती है? ठीक है, उत्तर रामचरित में भागीरथी जो है वह किसकी पूजा करने के बहाने सीता को लाती है? जल्दी से बता दें किनकी पूजा के लिए बहाने से, तो ब्रह्मा जी की पूजा के बहाने से लाती है। और देखें, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध क्या है? रामेण भार्या त्यज्यते, राम के द्वारा मतलब भार्या मतलब पत्नी का त्याग किया गया। रामेण भार्या त्यजति, रामेण भार्या त्यजति या रामेण भार्या त्याज्य, क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर हो जाएगा रामेण भार्या त्यज्यते। ठीक है, ये इसका वाक्य ठीक हो जाएगा। गद्य काव्य में बाणभट्ट की कृतियों की संख्या कितनी है? बाणभट्ट की कितनी कृति हैं गद्य काव्य में? जल्दी से बता दीजिए। हाँ बिल्कुल सही, गद्य काव्य में बाणभट्ट की कृतियाँ कितनी हैं? दो हैं। कमेंट बॉक्स जल्दी करना है। एक तो है कादम्बरी और एक आपने हमारा वीडियो देखा होगा कवि एवं रचनाएँ, ना देखा हो तो चैनल पे देख लेना, ऐप पे दोनों जगह उपलब्ध है हमारे टॉप फिफ्टी स्टडी ऐप पर भी। तो वहाँ पर हमने बताई थी कि दूसरी रचना लोग याद नहीं रखते हैं जो आपको याद रखना है कादम्बरी के अलावा, तो वो रचना हमने आपको पढ़ाई थी। कमेंट में उत्तर बताइएगा। हम क्यों आपसे बोल देते कमेंट में बताइएगा, नहीं पता हो तो आप सर्च करेंगे, उस सर्च के बहाने और रचनाओं को भी पढ़ लेंगे, ठीक है ना। और जो सर्च करेगा, जो सिंसियर होगा पढ़ने के प्रति, वो देखेगा, कमेंट में उत्तर लिखेगा, जो नहीं होगा तो कहते पढ़ने दो, जय है तो है कोई ज़रूरी थोड़ी ना है वही पूछ ले, हो सकता है पूछ ले फिर। तो सुखी शब्द का तृतीया एक वचन में क्या रूप होता है? सुखी का तृतीया एक वचन क्या रूप बनेगा, जल्दी से बता दीजिएगा। हाँ बिल्कुल, ईकारांत शब्द है तो इसका बनेगा तृतीया एक वचन का सुख्या। क्या बनेगा? सुख्या। यक्ष के प्रवास की अवधि क्या थी? यक्ष के प्रवास की अवधि क्या थी, जल्दी से बता दें।
हाँ एक वर्ष। अस्मद शब्द का पंचमी एक वचन में क्या रूप होता है? कई बार पूछा गया प्रश्न है, मैंने देखा। अस्मद युष्मद के रूप आप याद कर लीजिएगा, बहुत जरूरी है। अस्मद और युष्मद दो रूपे जरूर याद कर लेना, ठीक है ना। इनमें से एक आध क्वेश्चन आ ही जाता है। तो आपको बता दें कि अस्मद का जो पंचमी बनता है वह बनता है मत। क्या बनता है? मत। निम्नलिखित में सही शब्द क्या है? फिर वर्तनी संबंधी आ गया। ये देखो कुछ शब्द बार बार पूछे जाते हैं, जैसे आ गया एक अंतर्राष्ट्रीय आया था, एक आता है आशीर्वाद, ऐसा ये शुद्ध होता है आशीर्वाद का। कई बार ऐसा लगा देते हैं लोग, उसी को आशीर्वाद गलत हो जाएगा, ये नहीं लगा के आना यदि यहाँ पर रेफ है तो, ठीक है ना। तो आशीर्वाद वो वाला ठीक है। ऐसे ही एक आता है उपर्युक्त, ठीक है ना। तो हमने बताया था रेप जिस पे लगी हो उस शब्द के पहले उसका उच्चारण होता है, तो या पे लगी तो उसके पहले उपर्युक्त। तो इस प्रकार से आप शुद्ध उच्चारण जानेंगे तो आप ये भी जानेंगे कि क्या यहाँ पर उसको कैसे लिखा जाएगा। श्रव्य काव्य के कितने भेद हैं? दृश्य काव्य, श्रव्य काव्य सब होते हैं, ठीक है ना। खंड काव्य, महाकाव्य आदि आपने सब पढ़े होंगे उसके अंतर्गत। तो श्रव्य काव्य के कितने भेद हैं? तो आपको बता दें श्रव्य काव्य के कितने तीन भेद होते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, लाइक एंड सब्सक्राइब बहुत ज़रूरी है, आप कर लीजिए चैनल को, जिससे आगे के डेली आपके वीडियो मिलते रहें। तो Telegram channel top fifty study नाम से है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। तीनों जगह आप जुड़ जाएं चैनल पर सब्सक्राइब करके, टेलीग्राम चैनल से और ऐप को डाउनलोड करके आपको बहुत मटेरियल मिल जाएगा। बाण सतु पचाननः यह उक्ति किसकी है? बाण सतु पचाननः यह उक्ति किसकी है? जल्दी बता दीजिए। यह उक्ति आपको बता दें श्री चंद्रदेव जी की है। बाण सतु पचाननः चंद्रदेव। किरातार्जुनीयम का प्रथम का सॉरी किरातार्जुनीयम का प्रधान रस क्या है? किरातार्जुनीयम का प्रधान मुख्य रस क्या है किरातार्जुनीयम का? तो आपको बता दें कि किरातार्जुनीयम का मुख्य रस है वीर रस। एक किरातार्जुनीयम हो गया, एक हो गया उत्तर रामचरित्र, इनका मुख्य रस पूछा जाता है। तो उत्तर रामचरित्र का कौन सा है? तो वहां पर करुण रस की प्रधानता है, ठीक है। यहाँ पर किरातार्जुनीयम में वीर रस की है। हल प्रत्याहार वर्ण कितने होते हैं? हल प्रत्याहार वर्णों की संख्या जल्दी से बता दें। हाँ, हल प्रत्याहार वर्ण होते हैं आपको बता दें थर्टी फोर, कितने? चौंतीस। गुरु धन आदेशः में संधि होने पर बनता है। गुरु धन आदेशा, जल्दी से बता दीजिएगा। संधि लगा लीजिए, नियम से पढ़ा है आपको नियम कि ऊ के बाद, ऊ के बाद आ आ रहा है तो ऊ को हो जाता है वा, ठीक है ना। तो क्या बन जाएगा? गुरु धनादेश का बनेगा गुरुवादेश, यण संधि, ठीक है ना। गुरुवादेश यण संधि हो जाएगी। पुल्लिंग सर्व शब्द का प्रथमा विभक्ति बहुवचन में क्या रूप होता है? तो पुल्लिंग यहाँ पर सर्व शब्द पूछा है तो आपको बता दें इसके जो रूप चलते हैं सर्व के, सर्वाह, सर्वो, सर्वे, इस प्रकार से रूप चलते हैं। तो प्रथमा विभक्ति बहुवचन में क्या बन जाएगा? सर्वे, इस प्रकार से हो जाएगा। और देखते हैं, विपदि धैर्य माथाभ्युदय क्षमा, यह उक्ति किस ग्रंथ से संबंधित है? बहुत महत्वपूर्ण उक्ति है, सूक्तियों से संबंधित प्रश्न आते हैं। तो ये सूक्ति कहाँ से ली गई है, उक्ति कहाँ से ली गई ली गई है, ये आपको यहाँ पर उत्तर देना है। कमेंट करते जाइए दोस्तों, लाइक जरूर करना है, इस वीडियो को शेयर करेंगे तो और बहुत बढ़िया है। तो आपको बता दें कि यह उक्ति जो है वह ली गई है नीति शतकम से। सत्यनिष्ठ शब्द में कौन सा समास है? सत्यनिष्ठ कौन सा समास हो जाएगा? हाँ, सत्यनिष्ठ शब्द में आपको बता दें कि सत्य में है जो निष्ठ, ठीक है ना, सत्य में जो निष्ठ है उसको बोलेंगे सत्यनिष्ठ, तो बहुव्रीहि समास हो जाएगा। निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य क्या है? निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य आपको बताना है। जैसे हरि, हरि वैकुंठम उपवसति, ठीक है, हरि वैकुंठम अनुवसति, ये भी ठीक है, क्योंकि उपनु उपसर्ग लगा देते हैं बस धातु के साथ, और यहाँ पर फिर द्वितीय विभक्ति होती है, द्वितीय इसमें भी है, द्वितीय इसमें भी। अब यहाँ पर सीधे लिखा कि हरि वैकुंठे बसति, हाँ यहाँ पर बसति, यदि मान लो यहाँ पर कोई ये अनु या उप आदि लग जाते ना, ठीक है ना, तो फिर तो यहाँ पर वैकुंठम होता, तो यहाँ पर हो जाएगा हरि वैकुंठ में रहते हैं, तीनों का अर्थ एक ही है, ठीक है। इस हिसाब से उपर्युक्त सभी क्या हैं, शुद्ध हैं। ये सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला आ गया। देखें, बलिम याचते वसुधाम, इस वाक्य में बलि में द्वितीय विभक्ति क्यों होती है? द्वितीय विभक्ति क्यों की होनी तो चाहिए थी चतुर्थी, सच बात बताएं क्यों? क्योंकि याचना के अर्थ में तो चतुर्थी होती है, तो यहाँ पर द्वितीय क्यों हुई ये पूछ रहे हैं।
ठीक है ना? तो आपको बता दें कि द्वितीय होने का कारण ये है कि बलि गौण कर्म है, बिल्कुल सही, गौण कर्म है ये तो। उपादान की विशेष विवक्षा नहीं, अपितु अविवक्षता है, बिल्कुल। आकथितंच मेन है, सूत्र से कर्म संज्ञा होती है, इससे कर्म संज्ञा हो गई इसकी। तो सभी इन सभी कारणों के कारण से यहाँ पर हो गई है, ठीक है ना, याचना के अर्थ में भी। आगे, उत्तर रामचरित में आदर्श रूप में सीता किसके साथ पंचवटी में आती है? दोस्तों कई लोग बोलते सर हमें नोटिफिकेशन नहीं मिलता, तो मैंने बोला था आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं टॉप फिफ्टी स्टडी के साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबा करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना है, तो आपके पास नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है ना, इसलिए नहीं आ पाता होगा। बाकी ऐप डाउनलोड कर लें तो वहाँ भी आपको लिंक वगैरह सारी मिल जाएंगी। तो यहाँ पर हो जाएगा कि पंचवटी में किसके साथ सीता, तमसा के साथ आती है, ठीक है। कौस्तुभ मणि में कौन को कौन धारण करता है? कौस्तुभ मणि कौन धारण करता है भैया इस मणि को, जल्दी से बताएं। तो आपको बता दें इस मणि को धारण करते हैं विष्णु भगवान, विष्णु। पितृतुल्य में कौन सा समास है? बहुत अच्छा प्रश्न है, ऐसे ही आएंगे आप, ऐसा नहीं समझना, बिल्कुल सरल सा दे दें। पितृतुल्य में कौन सा समास है? हाँ, पितृतुल्य मतलब पिता, हाँ जो पिता के समान है, तत्पुरुष हो जाएगा, ठीक है ना। पितृतुल्य मतलब पिता के समान संबंध तत्पुरुष। भाववाच्य के लिए निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? तीन प्रकार के वाच्य होते हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य। तो भाववाच्य के लिए निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही नहीं है? तो आपको बता दें कि भाववाच्य तभी जब क्रिया अकर्मक हो, बिल्कुल सही, अकर्मक क्रिया का प्रयोग होता है भाववाच्य में, ये बिल्कुल सही बात है, तभी भाववाच्य होता है, अकर्मक क्रिया होती है, कर्म से रहित जब क्रिया होती है। और देखें, कर्ता तृतीयांत होता है, बिल्कुल सही, कर्ता में वहां पर तृतीयांत हो जाता है, तृतीया विभक्ति होती है। क्रिया केवल प्रथम पुरुष एक वचन में प्रयुक्त होती, भाववाच्य में ये भी सही बात है कि क्रिया क्या होती है, प्रथम पुरुष एक वचन में प्रयुक्त होती है। भाववाच्य में क्रिया कर्ता के वचन के अनुसार होती, नहीं नहीं ऐसा नहीं है, क्रिया कर्ता के वचन के अनुसार नहीं होती भाववाच्य में, ठीक है ना, क्रिया प्रथम पुरुष एक वचन में होती है। भारतवर्ष में यवन राज्य का बीजारोपण निम्नलिखित में से किसने किया? जल्दी से बता दीजिए, यवन राज्य का बीजारोपण किसने किया था भारतवर्ष में? तो आपको बता दें कि यह किया था मोहम्मद गौरी ने, ठीक है ना। शकुंतला के अनिष्ट निवारण के लिए महर्षि कण्व कहाँ गए थे? कहाँ गए थे महर्षि कण्व? शकुंतला के अभिज्ञान शाकुंतलम से संबंधित प्रश्न है। तो ये गए थे, आपको बता दें, सोम तीर्थ। कहाँ पर गए थे? सोम तीर्थ गए। रूपक के भेदक तत्व जिनके आधार पर उनमें अंतर किया जाता है, वे कितने हैं? टोटल उन तत्वों की संख्या बतानी है तो आपको बता दें टोटल होते हैं तीन। और देखें, मेघदूतम में मेघ के मार्ग में निम्नलिखित में से क्या नहीं है? ये वेरी वेरी आईएमपी प्रश्न है। ठीक है दोस्तों, आप टेस्ट लगाएँगे तो और अनुभव हो जाएगा। और टेस्ट के साथ यदि आप पढ़ाई करना चाहते हैं तो हम आपके लिए लाए हैं हिंदी और संस्कृत का संपूर्ण कोर्स, जिसमें संपूर्ण हिंदी आपकी पढ़ाई जाएगी, संपूर्ण संस्कृत आपको पढ़ाई जाएगी। ठीक है ना, किसी विषय आप हिंदी और संस्कृत पढ़ना चाहते हैं किसी भी परीक्षा के लिए तो संपूर्ण यहाँ पर तैयारी कराई जाएगी। टेस्ट भी इसमें फ्री होंगे, लाइव क्लासेस होंगी, रिकॉर्डेड वीडियो, मॉडल टेस्ट, अभ्यास प्रश्न, पीडीएफ नोट, इतना कुछ आपको मिलेगा। बाकी आप चाहें तो ये हमारा नंबर है, टेस्ट सीरीज या कोर्स जो भी आप लेना चाहें तो आप संपर्क कर सकते हैं। ऐप में जाकर के टॉप फिफ्टी स्टडी में चैट सेक्शन में जाकर के आप हमसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। संस्कृत की संपूर्ण टेस्ट सीरीज लेकर के तैयारी को मजबूत बना सकते हैं। तो जल्दी से आप इसका उत्तर दे दीजिए। आप ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना, कुछ फ्री टेस्ट हैं उनको पहले लगा करके देखिए, कुछ पीडीएफ नोट्स हैं उनको भी देखिए, बहुत आपके लिए उपयोगी होंगे, तो आप उसका भी उपयोग कर सकते हैं, फ्री मटेरियल का भी। तो यहाँ पर आपको बता दें कि नर्मदा नदी तो पड़ती है, विदिशा, उज्जैनी, उज्जैनी तो फेमस ही है, उसमें कई बार उसका वर्णन आया है मेघदूत में, ठीक है ना। तो अयोध्या, अयोध्या वो नहीं पड़ती। उज्जैनी का तो उनने इतना अच्छा वर्णन किया कि इससे लगता है कि कालिदास जी उज्जैनी के थे, ऐसा, या वहीं पर उन्होंने इस ग्रंथ को लिखा, ऐसी लोग वो बताते हैं। शुद्ध वाक्य बताइए, शुद्ध वाक्य जल्दी से बता दें। हाँ, वर्षायाम ना गंतव्य नहीं होगा, वर्षासु मतलब वर्षा में, ना गंतव्यम मतलब नहीं जाना चाहिए, ये होना चाहिए। और देखें, पराभवो युत्सव एवं मानिनाम, यह वचन किस ग्रंथ से संबंधित है? किस ग्रंथ से सूक्ति ली गई है? पराभवो भवोयुत्सव एवं मानिनाम, जल्दी से बता दें। ये ली गई है किरातार्जुनीयम से। किसकी रचना है कमेंट में जरूर लिखिएगा। बाणभट्ट के गद्य की रीति क्या है? ये रीति आप याद कर लीजिएगा। बाणभट्ट के गद्य की रीति कौन सी रीति है, प्रमुख प्रमुख ग्रंथों की रीतियां याद कर लीजिएगा। तो आपको बता दें पांचाली रीति है। कौन सी है? पांचाली। निम्नलिखित शब्दों में कौन शुद्ध है? शुद्ध शब्द बताना है आपको।
तो यहाँ पर शुद्ध शब्द हो जाएगा, भूपति नहीं बनता है, भूपत्ते भी नहीं बनता है, भूपते है, भूपते बनता है, भूपते हो जाएगा, ठीक है ना। अलकापुरी में यक्ष का घर कुबेर के महल के किस दिशा में मेघदूतम में बताया गया है? ठीक है ना, मेघदूतम में अलकापुरी, स्वर्ग की नगरी को अलकापुरी कहा, तो उसमें यक्ष का घर कुबेर के महल की किस दिशा में है? ठीक है ना, यक्ष का घर कहाँ पर है? जहाँ पर उसकी पत्नी अभी है, वो नहीं है, बेचारा बिछुड़ गया, तो वह जो घर है उत्तर दिशा में है कुबेर के महल के, ठीक है ना। गद्य काव्य के कितने भेद हैं? गद्य काव्य के सरल प्रश्न है, जल्दी से बता दीजिएगा। गद्य काव्य के कितने भेद हैं? दो भेद हैं, बिल्कुल सही, महाकाव्य, खंड काव्य, ठीक है। किरातार्जुनीयम की कथा महाभारत के किस पर्व से संबंधित है? महाभारत के किस पर्व से संबंधित है किरातार्जुनीयम की कथा? कई बार पूछा गया प्रश्न है। कई बार तो ऐसा आता कि किरातार्जुनीयम का मतलब वर्ण विषय क्या है, कहाँ से लिया गया है, तो महाभारत से। अब महाभारत के कौन से पर्व से लिया गया है, तो वो लिया गया वन पर्व से। कौन से पर्व से? वन पर्व से। मेघदूतम में किस छंद का प्रयोग किया जाता है? मेघदूतम में किस छंद का प्रयोग हुआ है? तो आपको बता दें किस छंद का हुआ है, मंदाक्रांता का। उत्तर रामचरित के तृतीय अंक की घटना किस स्थान पर घटित होती है? उत्तर रामचरित का जो तृतीय अंक है तो उसकी घटना जो हुई किस स्थान पर घटित हुई, वो आपको स्थान बताना है। पंचवटी। कहाँ पर हुई? पंचवटी में। और देखें, कादम्बरी के प्रथम मंगलाचरण में किसकी वंदना की गई है? कादम्बरी का जो प्रथम मंगलाचरण है वहां पर, हाँ बिल्कुल सही, त्रिगुणमय परम ब्रह्म की, तीन गुणों से सहित परम ब्रह्म की की गई है। ठीक है दोस्तों, हाँ सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन बाजू में दिया होगा, उसको दबा लें, नोटिफिकेशन आएगा। आप चिंता नहीं करें, बोलता जा रहा हूँ ना इसीलिए नोटिफिकेशन नहीं आता क्योंकि आपने ऑल नोटिफिकेशन ऑन नहीं किया होगा। बाकी टेलीग्राम चैनल में मैं क्लास से पहले लिंक भेजता ही हूँ, और ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लें, वहाँ का भी मटेरियल आपको मिलता जाएगा। आगे भी वीडियो ऐसे और मिलेंगे जिस कारण या प्रयोजन से कोई कार्य किया जाता है उसमें क्या विभक्ति होती है। जिस कारण से या जिस प्रयोजन से कोई कार्य किया जाता है तो उसमें विभक्ति यहाँ पर पूछी गई है। तो कारण तृतीया विभक्ति आती है कारण में, करण में, ठीक है ना। अच प्रत्याहार में कितने स्वर होते हैं? अच प्रत्याहार में आपको स्वरों की संख्या बतानी है। तो अच प्रत्याहार के अंतर्गत आते हैं टोटल अयुण रीलिक ए ओंग ए आउच, नौ आते हैं। टोटल कितने आते हैं? नौ। और देखिएगा, बहुत अच्छी संधि पूछी। साधु प्लस इति में संधि होने पर क्या बनता है? दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और मैं चाहूँगा कि आप ऐप को डाउनलोड करने के बाद आप टेस्ट सीरीज या कोर्स यदि आप लेना चाहते हैं, कोई दिक्कत आती है तो चैट सेक्शन में जाकर के मेरे से बात कर सकते हैं। इस प्रश्न का उत्तर मेरी भावना है, आप कमेंट बॉक्स में लिखें। अगले इसके आगे जब हम चर्चा करेंगे इसके अगले पार्ट में, तो इसी प्रश्न से लेकर के चर्चा कर लेंगे और उसका उत्तर फिर हम भी बताएंगे। लेकिन देखते हैं कितने दोस्त कितनी तैयारी अच्छे से कर रहे हैं और टेस्ट लगा रहे हैं, तो उनकी तैयारी कितनी है। कमेंट बॉक्स में आप इस प्रश्न का उत्तर दीजिएगा। अगले वीडियो हम मुलाकात करेंगे, कुछ और ऐसे ही पढ़ेंगे और आपकी तैयारी अच्छी होगी। बेस्ट ऑफ लक है मेरी तरफ से सब बच्चों के लिए, ज़रूर आप सफलता प्राप्त करेंगे। जय हिंद।